Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे तिल और गुड़ का लड्डू। तिल का लड्डू तो बहुत ही समय से बनता आ रहा है, बहुत तरीके से भी बनता है, बट मैं आज मैं बनाऊँगी कुछ डिफरेंट तरीके से। इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड कर ऐड एक्स्ट्रा ऐड करेंगे। देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट बना है ये तिल का लड्डू जो है, और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे 2 कप्स वाइट तिल, जिसे हम Seesam seeds भी कहते हैं। ये कटोरी से 2 कटोरी है और वज़न में ये 250 ग्राम है। और एक कटोरी मैंने लिया है गुड़, आधा कप मैंने लिया है मूंगफली के दाने लिए हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ रोस्टेड अलसी का बीज, जिसे हम तिस्सी भी कहते हैं, flax सीड्स। ये मैं इसमें ऐड करूँगी, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब एक पैन ले लेंगे, पैन में पहले मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। मूंगफली जब हमारा अच्छे से रोस्ट हो जाएगा उसके बाद इसी पैन में हम तिल को भी रोस्ट कर लेंगे। तिल को लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है हमें, तभी ये बराबर अच्छे तरीके से भुन पाएगा। ये देख सकते हो तीसी तिल हमारा रेडी है। अब हम एक अलग पैन ले लेंगे, पैन में डाल देंगे गुड़। यहाँ एक कटोरी गुड़ है, ये 200 ग्राम के लगभग है वज़न में। ये आधा कप पानी डाल देंगे ताकि गुड़ जले ना, और इसको लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे इसे पकाएंगे थोड़ा। जब ये गुड़ पूरा डिज़ोल्व हो जाए तो इसको लगातार चलाते हुए इसका एक घोल तैयार करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, इसकी कंसिस्टेंसी बीच की रखनी है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो ना बहुत ज़्यादा पतला हो। आप इसे चेक करने के लिए आप एक काम कर सकते हैं, एक कटोरी ले लें, कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लें आधा कप, और इस तरह से गुड़ को आप चेक कर सकते हो। अगर गुड़ की जो धार है वो एक जगह सिमट के रह जाती है, इसका मतलब अब गुड़ रेडी है। इस तरह से झाग जब बनने लगे, अब हम क्या करेंगे, इसमें तिल को ऐड कर देंगे चलाते हुए, लो फ्लेम पे रख के गैस को। लो फ्लेम पे ही गैस को रखना है। अगर आप गैस बंद कर दोगे तो फिर वो गुड़ ठंडा हो जाएगा और ये फिर इसके जो लड्डू हैं अच्छे से बनेंगे नहीं। अब इसी में मैं भुना हुआ मूंगफली, जिसका छिलका छिलका नहीं उतार कर मैंने इसे क्रश कर लिया है, और यहाँ अलसी का बीज जिसको भी फ्राई करके उसके बाद इसको भी मैंने दरदरा कूट लिया है और इसमें डाल देंगे। तिल और अलसी जो होता है ठंड के मौसम में बहुत ही अच्छा होता है। सर्दियों के मौसम में इसके बहुत सारी recipe बनती है। इसका लड्डू बना के आप खा सकते हो। अलसी के बीज तो वैसे भी लोग आप भूंज के इसे एक डब्बे में रख लें और इसे रोज़ एक चम्मच खाएं। यह सर्दियों के मौसम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे, इसके जल्दी जल्दी से इसके हम लड्डू बांध लेंगे, क्योंकि अगर ये ठंडा हो जाएगा तो ये जल्दी जल्दी बनेगा नहीं। हाँ, एक कटोरी में आधा कप पानी ले लें, ताकि इसका लड्डू बनाने में थोड़ा आसानी होगी पानी से। उसके बाद पानी की सहायता से हल्का हल्का, ताकि हाथ जले नहीं, इसलिए हमें हल्का सा पानी सिर्फ लगाना है हाथ पे और गरम गरम इसका लड्डू बनाना है। जितनी जल्दी हो सके हम लड्डू बना के इसका रेडी कर लेंगे। अगर आप यहाँ पे किसी की हेल्प ले, अगर ले सकते हो तो हेल्प ले लो किसी की, क्योंकि ये लड्डू अगर ठंडे हो जाते हैं तो फिर इसे फिर से गर्म करना पड़ता है, क्योंकि अगर ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसका लड्डू बंधेगा नहीं। इस तरह से हल्का सा पानी हाथ में लगाते हुए, इसकी जगह पे आप घी का भी यूज़ कर सकते हो। सारे लड्डू को हम एक एक करके बांध लेंगे। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, इससे बड़ा भी है ऐसे चलिए तिल का लड्डू जो होता है वो इसी साइज़ का अच्छा लगता है, ये थोड़ा छोटा भी आप इसका बना सकते हो। इसी तरह से मैं सारे लड्डुओं को इस तरह से बांध लूँगी। तैयार है हमारा तिल और Alsi का लड्डू। इसका टेस्ट कुछ थोड़ा अलग हटके होता है। देख सकते हो कितना अच्छा सॉफ्ट बना है, बहुत ज़्यादा ना हार्ड है, बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं है। गुड़ को आप इस मेज़रमेंट के साथ पकाओगे तो ये लड्डू कभी भी हार्ड नहीं बनेंगे। I hope आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.